Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel BhatiEnglishclasses। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel BhatiEnglishclasses पर। मैं आपका दोस्त सुबोध भाटी हाजिर हूँ आपके लिए लेकर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सेशन। जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा कि कैसे हम पहले ही बार में Mts को क्वालिफाई करें, SSC MTS। देखिए SSC MTS के बारे में पहले बात करें, अगर जब SSC की आप जर्नी स्टार्ट करते हैं अपनी, ठीक है, जब आप SSC की जर्नी स्टार्ट करते हैं तो SSC MTS जो होता है सबसे छोटा एग्जाम इसका होता है। और SSC MTS छोटा एग्जाम तो है बट इम्पोर्टेंट भी है। अच्छी आप जॉब यहाँ से गेट करते हैं, ठीक है। एक दिन मैं जॉब वगैरह के बारे में, इसकी job profile क्या है, सैलरी कितनी मिलती है, ठीक है, सभी के बारे में बात करूँगा। आज जो मेरा टॉपिक ये है कि कैसे पहली बार में SSC को, MTS को क्वालिफाई करें भाई अच्छे मार्क्स के साथ। देखिए क्वालिफाई करना ही ज़रूरी नहीं है, अच्छे मार्क्स भी होने चाहिए अगर आप फाइनली कोई जॉब लेना चाहते हैं SSC के थ्रू, ठीक है भाई। तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि कुछ फैक्टर हैं जिन पर आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। उन फैक्टर को अगर आप समझ लेते हैं तो guarantee you will get selected, ज़रूर आप सेलेक्ट होंगे, ठीक है भाई। तो सबसे पहली बात आपको जो याद रखनी है वो तो रखनी है वोट टू स्टडी, क्या पढ़ें। अगर आपने इस चीज़ को ध्यान से पढ़ लिया क्या पढ़ें, तो बस फिर तुम्हारा उद्धार सौ के सौ परसेंट होगा। दूसरी बात, क्या पढ़ें आप, वो कौन लोग हैं जो आपको इसे नहीं पढ़ने देते, इस बात का पता नहीं लगने देता, वे ये लोग हैं। बी अवेयर ऑफ क्वेक, तो झोला छाप लोग भरे पड़े हैं यूट्यूब पर भैया, उनसे सावधान रहें। ऐसे ऐसे लोग हैं तेरह मिनट में English सीखे, बीस मिनट में मैथ्स सीखे, अरे भैया सीख सकते हो क्या कभी? <laughs> ऐसा नहीं हो सकता। तो इनके बारे में बात करूंगा। सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है जो इम्पोर्टेंट है वोट टू स्टडी, उसके बारे में बात करते हैं। हमें क्या पढ़ना चाहिए। देखिए क्या पढ़ना चाहिए उससे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन से सेक्शन हमारे SSC MTS में पूछे जाते हैं। देखिए SSC MTS की अगर बात करता हूँ, दो पेपर आपके यहाँ पर होते हैं, एक टायर फर्स्ट के नाम से जाना जाता है, एक टायर सेकंड के नाम से जाना जाता है। टायर फर्स्ट में आपकी नब्बे मिनट की ड्यूरेशन होती है और चार आपको पर्टिकुलर चीज़ें पूछी जाती हैं आपकी। एक आपका पूछा जाता है English, ठीक है, एक आपका पूछा जाता है मैथ्स, एक आपका पूछा जाता है जीएस, जनरल स्टडीज़ बोलते हैं, और फोर्थ जो है आपका वो पूछा जाता है रीजनिंग। कौन सा सेक्शन है भैया? रीजनिंग। ये चार सेक्शन आपके पर्टिकुलरली SSC में पूछे जाते हैं। SSC MTS, कोई सा भी SSC का एग्जाम है, CHSL, CPO, CGL, MTS, सभी में यही टॉपिक पूछे जाते हैं, बट इनकी कैटेगरी डिवाइड हो जाती है अकॉर्डिंग टू एग्जाम। अगर SSC MTS की बात करते हैं तो छोटा एग्जाम है तो छोटी चीज़ें हल्की पूछी जाती हैं। यही लेवल तुम्हारा बढ़ जाता है जब आप CGL में पहुंचते हैं, ये लेवल थोड़ा सा बढ़ जाता है, थोड़ा इससे थोड़ा बढ़ता है chsl में, CPO में। तो अकॉर्डिंग टू एग्जाम आपका ये चीज़ें हार्ड और डिफिकल्ट, इजी और मॉडरेट होती रहती हैं, ठीक है भाई। तो बात करते हैं English की कि कैसे आप, आप English को अच्छी करें भैया। देखिए कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, दो तरीके मैं आपको बताऊंगा।
पहला बात तो, बात तो ये है कि मेरा बेसिक से इंग्लिश की सीरीज चली हुई है, आप वहाँ से अपनी इंग्लिश को अच्छी करें, गारंटेड आपको फ़ायदा होगा भाई, वहीं से मोस्टली आपको क्वेश्चन मिलेंगे। तो इंग्लिश के दो सेक्शन आपको मजबूत करने हैं। पहला सेक्शन आपका है वोकेबलरी का, कौन सा सेक्शन है भैया? वोकैब। और सेकंड सेक्शन आपका है इंग्लिश ग्रामर। ये दो सेक्शन आपको मजबूत करने हैं और इनके लिए मैं क्या करूँगा भाई, इंग्लिश ग्रामर को मैं पढ़ा ही रहा हूँ आपको बेसिक से, वोकैब की एक नई सीरीज में लेकर आ रहा हूँ, जिससे बाहर तुम्हें M S C M T S में देखने के लिए वोकैब मिलेगा नहीं, ये मेरी गारंटी है। उसके बाद भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो सेटिस्फाई नहीं होते हैं, मैं जानता हूँ, मैं भी नहीं होता था तो, तो आप कैसे होंगे। तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ वोकेबलरी के लिए अगर आपको एक्स्ट्रा वोकेबलरी थोड़ी पढ़नी है तो एक नीतू मैम की एक बुक आती है पिंथ टू पैरामाउंट, टू पैरामाउंट, इस बुक को आप ले आएँ और इसकी जो वोकेबलरी है सिर्फ उस पार्ट को आप पढ़ ले। यहाँ से बाहर आपको SSC MTS में जो मेरे अलग में पढ़ाऊँगा उससे अलग आपको इस वाली बुक के क्या कर सकते हैं बेटा, वोकेबलरी पढ़ सकते हैं। इससे बाहर आपको कुछ देखने के लिए नहीं मिलेगा, ये गारंटी इफेक्ट है भैया, ठीक है। और बात करते हैं ग्रामर की, तो ग्रामर के लिए भैया मेरा बेसिक से इंग्लिश चली हुई है और बेसिक आपको मजबूत करने पड़ेंगे, ठीक है भैया। उसके लिए आप क्या करें, मेरा बैच ज्वाइन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है, फ्री में इंग्लिश पढ़ा रहे हैं। और देखिए जुलाई में ये एग्ज़ाम होना था और जैसा कि आप जानते हैं S S C C H S L भी पोस्टपोन्ड हो गया है, तो ये एग्ज़ाम आपका फर्दर और आगे चला जाएगा। तो इतने आप बहुत सारा अच्छा अपनी इंग्लिश को पकड़ बना सकते हैं मेरे बेसिक वाली इंग्लिश की सीरीज़ पर, ठीक है भैया। तो इंग्लिश आपको यहाँ से मजबूत करनी है। दूसरी बात, आपको S S C C G L जैसा नहीं पढ़ना है भाई, S S C M T S के लिए पढ़ना है तो आप देखिए प्रीवियस ईयर देखते रहें क्या कैसा एग्जाम आता है, ठीक है। ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है, उतनी पढ़नी है जो S S C M T S के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप S S C M T S को टारगेट बना रहे हो तो, और अगर आपका टारगेट सी जी एल है तो फिर तो कोई बात नहीं, फिर तो S S C M T S से उड़ जाएंगे। बट अगर आपका मेनली फोकस Mts है तो फिर Mts से रिलेटेड ही चीज़ें पढ़ें, ठीक है। ज़्यादा चीज़ें हार्ड ना पढ़ें, ईजी चीज़ों को देख के चलें, ठीक है भैया। आगे चलते हैं मैथमेटिक्स। ठीक है, मैथमेटिक्स के लिए बहुत सारे टीचर आपको रिकमेंड करेंगे कि आप कौन से ले आओ, और आर एस अगर रा, रा, राकेश यादव की बुक ले आओ। बट भैया ध्यान रखना आप एक बात, अगर आप राकेश यादव की बुक लेकर आते हैं तो राकेश यादव की बुक में भैया जो चीज़ें हैं वे सभी एग्जाम्स के कन-, कन-, मिला कंबाइन कर रखा है, सी जी एल भी, सी पी ओ भी। वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे जिन्हें देखकर आप डिमोरलाइज हो जाएंगे, बिल्कुल आपका जो होगा कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा। तो फिर क्या फ़ायदा आपको इस, मैं अगर सी Mts की बात करता हूँ तो इस बुक को मैं रिकमेंड नहीं करूँगा भाई, सिर्फ F C S C M T S के लिए इसे रिकमेंड नहीं करूँगा। आप इस बुक को ना पढ़े उसके लिए, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए भैया आपको पढ़ना है आर एस अग्रवाल पढ़ लो आप, कौन सी बुक पढ़ लो, आर एस अग्रवाल पढ़ लो, ठीक है, या जो टीचर से आप पढ़ते हैं उससे अपने बेसिक मजबूत करो और आर एस अग्रवाल सिर्फ पढ़ लो, इसका ही एक दो बार रिवीजन कर लो, इससे बाहर आपको SSC MTS में क्वेश्चन नहीं मिलेगा। राकेश यादव मत लगाओ अगर आपका MTS ख्वाब है तो, ठीक है भैया। मैं बार बार बता रहा हूँ, इसलिए आप सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं क्योंकि आप चीज़ें वो पढ़ते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने लिखा क्या वो टू स्टडी, क्या पढ़ें, और वो पढ़ना है आपको जिसके लिए SSC MTS आपको निकालना है। मैं कई बार निकाल चुका तो इसलिए चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ भैया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जनरल स्टडीज़ की बात करते हैं कि जनरल स्टडीज़ का कैटेगरी, क्राइटेरिया बहुत बड़ा है, बट आपको मैं एक बुक रिकमेंड करूँगा जो इंपॉर्टेंट है और सभी टीचर इसे बताते भी हैं आपको। आप लूसेंट की बुक लाएँ, लूसेंट से आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं। देखो जो इंपॉर्टेंट है SSC के लिए, हिस्ट्री हो गया, जियोग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन भी आते हैं आपके, ठीक है, <clears throat> जियोग्राफी इकोनॉमिक्स हो गया, पॉलिटी पढ़ लो थोड़ी सी, ठीक है भाई, और आपको बायोलॉजी और केमिस्ट्री, फिजिक्स, ये सिर्फ सात चीज़ें पढ़नी है, फालतू मत पढ़ना। और इससे अलग एक टॉपिक जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स का कोई भी न्यूज़ चैनल पकड़ो आप यूट्यूब पर और वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम वाले अच्छी पढ़ाते हैं, उससे आप पढ़ लें। वाइट स्टडी वाले हैं वो अच्छी पढ़ाते हैं, करंट अफेयर आप वहाँ से अपने तैयार कर लें, ठीक है। बस इतने ये सात सब्जेक्ट पढ़ने हैं भैया, पाँच हैं ये, क्योंकि ये तो साइंस एक ही हो गई और ये चार सब्जेक्ट इससे अलग, और करंट अफेयर्स अगर आपने इतना तैयार कर लिया SSC MTS की जी एस में कुछ भी नहीं बचा। उसके बाद आपका रीजनिंग आते हैं। देखिए रीजनिंग की बात करें तो SSC में अगर सबसे आसान कोई चीज़ है वो रीजनिंग ही है, क्योंकि SSC रीजनिंग को आसान बनाते हैं, क्योंकि थोड़ा टाइम आपके पास होता है। अब सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी डिफिकल्ट होंगी तो फिर नंबर कैसे आप गेट करोगे। तो रीजनिंग वाला सेक्शन जो है आपका वो ईजीएस्ट होता है SSC के अंदर, ठीक है। ये ईजीएस्ट सेक्शन है, इसमें आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं भैया, ठीक है। तो रीजनिंग के लिए मैं कुछ सोचूंगा, आपको बताऊंगा कि रीजनिंग में कैसे आपको एग्जाम निकाले। ये बाकी आप क्या करें, इसके मॉक टेस्ट लगाएं, वहीं से आप मोस्टली टॉपिक्स को कवर कर लेंगे सिर्फ मॉक टेस्ट से। इसके सिर्फ मॉक टेस्ट लगाए रीजनिंग के, बाकी जो मैंने पढ़ा बताया है उसी हिसाब से चलें, guarantee you will qualify the exam. आप आराम से एग्जाम निकालेंगे, इससे फालतू चीज़ों को मत पढ़े। अब आते हैं इस पर, बी अवेयर ऑफ क्वेक। अब जो क्वेक होते हैं यूट्यूब पर, ये क्या काम करते हैं भैया, आपको कोर्स खरीदने के लिए बोलते हैं, पता नहीं क्या क्या आपको पढ़ाए जाते हैं। वे आपको बोलते हैं कि 50 में से 50 नंबर आपके इंग्लिश में आएंगे, मैथ में आएंगे, और आपको पता नहीं कौन सी बुक पढ़ा रहे हैं, हार्ड टॉपिक आपको पढ़ा रहे हैं। तो हार्ड टॉपिक का तो मतलब ही नहीं है SSC MTS में। SSC MTS के आप प्रीवियस ईयर उठा कर देखना, बड़े ईजी एग्जाम आते हैं आपके, ठीक है। जो मैंने आपको बताया वो करें, इनसे भैया बचें, इनसे अगर आप बच गए, बचना है बस इनसे आपको, अगर आप इनसे बच गए तो गारंटी बता रहा हूँ आप क्वालिफाई कर लोगे एग्ज़ाम।
ठीक है भैया, एग्ज़ाम को आप क्या कर लोगे, आराम से क्वालिफाई करेंगे। इन लोगों से आपको बचना है, टाइम आपको ख़राब नहीं करना है। मैंने आपको बताया है क्या क्या आपको करना है। इंग्लिश के लिए मैं आपके लिए हमेशा तैयार खड़ा हूँ, बहुत सारे एग्जाम्स निकाले, उसी के बेसिस पर मैं आपको चीज़ों को प्रोवाइड कराऊंगा। SSC MTS के लिए मैंने ग्रामर का तो मेरा बेसिक से इंग्लिश की सीरीज चली हुई है, वोकेबलरी अभी एक दो दिन में स्टार्ट कर दूंगा। और उसके बाद एक चीज़ और मैं SSC MTS के लिए आपके लिए स्टार्ट करूंगा। और जो आपको भैया करना है सभी को, वो आपको लगाने हैं मॉक टेस्ट। क्या लगाने हैं भैया? मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट के बगैर आप कोई भी एग्ज़ाम नहीं निकाल सकते हैं। मॉक टेस्ट आपको परमानेंटली लगाने हैं। अभी आपको क्या काम करना है, स्टार्टिंग में आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं सेक्शन वाइज, इंग्लिश का अलग, मैथ का अलग। इंग्लिश का मैं आप, आपको हर रोज़ लगाया करूँगा अब, ठीक है। एक mock te-, mock test SSC MTS का प्रीवियस ईयर को मिक्स कर कर मैं मॉक टेस्ट बनाया करूँगा, आप उसे लगाना। कैसे मैं एग्ज़ाम में उस पेपर को अटैम्प्ट करता हूँ वो देखना, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट होगा। बाकी सब सेक्शंस के आप मॉक टेस्ट लें, ठीक है। यूट्यूब गूगल पर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे, ठीक है भाई। और अलग-अलग सेक्शन के अभी लगाएं, फिर आपकी तैयारी जब अच्छी हो जाएगी फिर क्या करना है, आपको एक पूरा मॉक टेस्ट लगाना है साठ नब्बे मिनट के लिए, ठीक है भाई। ऐसे अगर आप तैयारी करेंगे डेफिनेटली आप क्वालिफाई कर दोगे एग्जाम, ठीक है भाई। तो इस वीडियो में इतना ही। अब आगे मैं वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि कैसे MTS में सैलरी वगैरह के लिए क्या-क्या होता है, ठीक है, कैसे प्रोसेस होता है, ठीक है, सभी के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो भाई तब तक के लिए बाय, ध्यान से चैनल पर बने रहें, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें चैनल को मेरे को, और दूर दूर तक शेयर करें भाई, ठीक है। अपना target SSC MTS बनाओ, 2021 हमको लेना है भैया, ठीक है। इसके बाद जॉब आपको हाथ नहीं आएंगे, ये आपके लिए आखिरी मौका है, ठीक है। तो भाई अच्छे से पढ़ते रहें, ख्याल रखें अपना, खुश रहे, हैव अ गुड डे।